कहते हैं कि कोई भी जंग अपने साथ तबाही लेकर आती है और रूस यूक्रेन के बीच छिड़ी जंग ने भी तबाही मचानी शुरू कर दी है। रूस की सेना ने यूक्रेन के चेर्नोबिल न्यूक्लियर प्लांट पर कब्जा कर लिया है।
Відчуження і всі об'єкти Чорнобильської АЕС.
हाँ, वही चेर्नोबिल जिसे इतिहास का सबसे बड़ा परमाणु हादसा माना गया है। चेर्नोबिल पर रूस का कब्जा होने से एक बार फिर हादसे की आशंका जताई जा रही है, क्योंकि यूक्रेन की परमाणु संस्था ने कहा है कि चेर्नोबिल न्यूक्लियर प्लांट में निकलने वाले रेडिएशन के स्तर में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इस न्यूक्लियर प्लांट में अब भी टनों परमाणु फ्यूल रखा गया है, इसलिए यहाँ कोई भी हमला होने से एक बड़ा हादसा हो सकता है। तो जानते हैं कैसे साधारण टेस्ट ने दुनिया के सबसे बड़े परमाणु हादसे को जन्म दिया। उन्नीस सौ छियासी में हुआ चेर्नोबिल न्यूक्लियर हादसा दुनिया का सबसे बड़ा परमाणु हादसा है। यूक्रेन के चेर्नोबिल न्यूक्लियर प्लांट में स्थानीय बिजली गुल होने की स्थिति को लेकर टेस्ट किया जा रहा था। इस टेस्ट से पता चलता कि बिजली जाने पर डीजल जनरेटर पंप को कितनी देर चालू रखा जा सकता है और टरबाइन कितनी देर तक घूम सकती है। टेस्ट की तैयारी एक दो दिन पहले शुरू हो गई थी। छब्बीस अप्रैल की रात टेस्ट शुरू हुआ। रात करीब डेढ़ बजे टरबाइन को कंट्रोल करने वाले वाल्व को हटाया गया। रिएक्टर को आपात स्थिति में ठंडा रखने वाले सिस्टम और रिएक्टर के अंदर होने वाले न्यूक्लियर फ्यूजन को रोक दिया गया। अचानक रिएक्टर के अंदर न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रक्रिया कंट्रोल से बाहर हो गई। इससे न्यूक्लियर रिएक्शन और तेज हो गया। प्लांट में अफरा तफरी का माहौल था। रिएक्टर को बंद करने की कोशिशें हो रही थी कि रिएक्टर में जोरदार धमाका हुआ। धमाका इतना जबरदस्त था कि रिएक्टर की छत उड़ गई। यहां मौजूद बत्तीस लोगों की तुरंत मौत हो गई। हादसे के बाद आग पर काबू पाने में नौ दिन लग गए। सोवियत संघ ने इस घटना को छिपाने की काफी कोशिशें की थी, लेकिन रेडिएशन हवा में फैल चुका था, इसलिए इसको छिपाना मुश्किल था। चेर्नोबिल न्यूक्लियर प्लांट में हादसे के बाद जो रेडिएशन निकला वो हिरोशिमा और नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम से चार सौ गुना अधिक था। अधिकतर मलबा चेर्नोबिल के आसपास के इलाकों में गिरा, जैसे यूक्रेन, बेलारूस और रूस। इन इलाकों के पचास लाख लोग इसकी चपेट में आए। रेडिएशन फैलने से चार हज़ार लोग मारे गए।
चेर्नोबिल हादसे से प्रभावित लोगों की पुश्तों में भी इसका असर दिखता है। वहीं रूस का चेर्नोबिल पर हमला अनएक्सपेक्टेड नहीं था, क्योंकि रूसी सीमा से कीव तक का सबसे छोटा रास्ता चेर्नोबिल से होकर गुजरता है, इसलिए रूस ने सबसे पहले चेर्नोबिल पर कब्जा किया। वहीं कब्जे के बाद अब रेडिएशन का स्तर बढ़ना खतरे की घंटी माना जा रहा है। और भी ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहें Dainik Bhaskar ऐप के साथ।
शेयर और डाउनलोड करें Dainik Bhaskar ऐप।